वेलकम स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था इम्पीडेंस का, तो उसी से रिलेटेड एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो आइए देखें हमारे पास प्रॉब्लम क्या है। At what frequency will an inductor of 1 Henry have a reactance of 500 ohm? हमें कहा गया है कि हमारे पास एक इंडक्टर है, यानी कि एक ऐसी डिवाइस जिसके थ्रू करंट फ्लो करे तो वो वक्ती तौर पे अपनी मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी को स्टोर कर लेता है, उसे हम इंडक्टर कहते हैं और उसकी इस एबिलिटी को इंडक्टेंस कहा जाता है। और उसकी जो इंडक्टेंस है वो हमें बताई गई है कि कितनी है, वो है 1 हेनरी। तो हमें कहा गया है कि ये जो इंडक्टर है इसके अक्रॉस जो हमारे पास रेजिस्टेंस है यानी कि रिएक्टेंस, वो अगर 500 ohm की हो तो हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी होनी चाहिए। तो हम पहले ये देख लेते हैं कि फ्रीक्वेंसी से हमारे पास क्या मुराद होता है। अब ये देखिए, फ्रीक्वेंसी से मुराद ये होता है कि हमारे पास कोई भी, यहाँ पे जैसे मैं ग्राफ बना रही हूँ जिसमें एक्स एक्सिस के अलोंग अगर मैं टाइम ले लूँ तो ओरिजिन पे अगर टाइम ज़ीरो है और थोड़ी दूर जाके टाइम को मैं कह देती हूँ कि वो फॉर एग्जांपल 1 सेकेंड हो गया, तो अगर मैं किसी भी क्वांटिटी की वेव फॉर्म यहाँ पे बना रही हूँ तो हम ये देख सकते हैं कि टाइम 1 सेकेंड तक उस वेव की एक ही हमारे पास वेव फॉर्म आई है, यानी कि एक ही जो है वेव कंप्लीट हुई है हमारे पास 1 सेकेंड टाइम तक। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास क्वांटिटी मौजूद है जिसका मैंने ग्राफ बनाया है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, वो होगी हमारे पास फ्रीक्वेंसी इक्वल्स टू 1 हर्ट्ज होगी, क्योंकि हमारे पास एक ही वेव पास हुई है 1 सेकेंड में। इसी तरह से अगर हमारे पास कोई और क्वांटिटी हो जिसके अंदर दो वेव्स पास हो रही हों इतने टाइम में, जैसे कि मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ, तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी उसके लिए हो जाएगी 2 हर्ट्ज। ठीक है, तो हम ये देख सकते हैं कि जैसे जितनी हमारे पास वेव्स गुजरेंगी एक स्पेसिफिक टाइम में, तो हम कहेंगे कि हमारे पास उस क्वांटिटी की उतनी फ्रीक्वेंसी है उस टाइम लिमिट में। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ये हमारे पास वेव्स मौजूद हैं तो आ, किसी भी क्वांटिटी की जो मैंने वेव बनाई है उसमें हम देख सकते हैं कि जो क्वांटिटी है वो अपनी जो पोलैरिटी है, डायरेक्शन है, वो चेंज कर रही है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने अगर बनाया हुआ एक करंट का मेरे पास ग्राफ है, तो हम ये देख सकते हैं कि जो करंट है वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा है, यानी कि पहले एक डायरेक्शन में वो मैक्सिमम लिमिट तक जाता है और फिर दूसरी डायरेक्शन में फिर वो मैक्सिमम लिमिट तक जाता है। तो यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी से मुराद ये है कि कोई क्वांटिटी एक स्पेसिफिक टाइम में कितनी दफ़ा अपनी पोलैरिटी या डायरेक्शन को चेंज करती है। तो यहाँ पे ये मुराद है हमारे क्वेश्चन में कि हमें कहा गया है कि फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, यानी कि जो करंट है, जो वोल्टेज है, वो कितनी दफ़ा अपनी पोलैरिटी या करंट को चेंज, सॉरी अपनी पोलैरिटी या डायरेक्शन को चेंज करेगा कि जब हमारे पास जो इंडक्टर है वो 1 हेनरी का हो और उसके अंदर जो रेजिस्टेंस है, रिएक्टेंस है, वो हमारे पास 500 ohm हो। तो इस तरह करते हैं, सबसे पहले अपने पास डाटा लिख लेते हैं कि हमारे पास क्या-क्या मौजूद है क्वांटिटीज़ में। हमें सबसे पहले कहा गया है कि हमने फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करनी है, कब, कि जब हमारे पास जो इंडक्टर की इंडक्टेंस है वो हमारे पास हो 1 हेनरी, और उसके बाद हमें बताया गया है कि जो हमारे पास रिएक्टेंस हो इस इंडक्टर की वजह से वो हमारे पास हो 500 ohm. तो चलें ऐसा करते हैं कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो reactance XL है वो इक्वल होता है हमारे पास टू पाई एफ एल के, ठीक है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि हमारे पास XL की वैल्यू भी मौजूद है, L की वैल्यू भी मौजूद है। तो यहाँ से हम F की वैल्यू मालूम कर सकते हैं। तो हमारे पास F बन जाएगा XL divided by two pi L, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस तरह करते हैं, वैल्यूज पुट करते हैं। अब हमारे पास XL की क्या वैल्यू है, XL की, XL की वैल्यू हमारे पास है 500 ohm, ठीक है, जो कि आगे फर्दर डिवाइड हम करेंगे two multiply by three point one four multiply by L की वैल्यू हमारे पास क्या है 1 हेनरी, ठीक है, ये हो जाएगा 1 हेनरी। तो इस सबको सॉल्व जब किया मैंने कैलकुलेटर से तो मेरे पास जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ रही है वो आ रही है 80। अब इस तरह करते हैं स्टूडेंट्स के जो हमारे पास यूनिट्स हैं उनको बैलेंस आउट कर लेते हैं, ताकि अगर हमने कोई मिस्टेक की हो कैलकुलेशंस के दौरान तो हमें पता चल जाएगा कि हमने मिस्टेक कहाँ पे की है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास ऊपर मौजूद है ओम और नीचे है हमारे पास हेनरी। तो इस तरह करते हैं कि इन दोनों यूनिट्स को पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं कि ओम्स लॉ के मुताबिक हमारे पास जो रेजिस्टेंस होती है वो इक्वल होती है पोटेंशियल डिवाइडेड बाय करंट के। That means कि हमारे पास जो ओम होता है वो इक्वल होता है वोल्ट्स डिवाइडेड बाय एम्पेयर के। ये तो हमारे पास सिंप्लीफाई हो गया ओम का यूनिट। उसके बाद हम देखते हैं कि जो हमारे पास हेनरी है वो किस तरह से सिंप्लीफाई करेंगे। तो जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है ई एल, वो इक्वल होता है L यानी कि inductance multiplied by change in current, ठीक है, डिवाइडेड बाय टाइम इंटरवल, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास जो L है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, induced EMF E L multiplied by delta I, sorry delta T, ठीक है। ऊपर इसको दोबारा से लिख लेते हैं ताकि वाज़ेह तौर से समझ आए कि हमने ऊपर टी को मल्टीप्लाई यहाँ पे किया है, डिवाइड हो जाएगा ये डेल्टा आई से। तो that means कि हमारे पास 1 हेनरी जो है इंडक्टेंस वो इक्वल आ रही है volts multiplied by second divided by ampere के। तो इस तरह करते हैं ओम डिवाइडेड बाय हेनरी जो हमारे पास यहाँ पे है उसकी जगह ये सारे के सारे यूनिट्स लिख लेते हैं। तो हमारे पास बन जाएगा वोल्ट डिवाइडेड बाय एम्पेयर, और हेनरी क्या क्या बन रहा है उसकी वजह से हमारे पास बन जाएगा एम्पेयर, एम्पेयर ऊपर आ जाएगा क्योंकि हमारे पास हेनरी नीचे है। तो जो वोल्ट सेकंड है वो जब नीचे आएगा तो हमारे पास बचेगा सिर्फ वन डिवाइडेड बाय सेकंड, क्योंकि आप ये देख सकते हैं कि वोल्ट वोल्ट से कट जाएगा और एम्पेयर एम्पेयर से कट जाएगा। और हम ये जानते हैं कि जो हमारे पास फ्रिक्वेंसी के यूनिट्स होते हैं वो वन डिवाइडेड बाय सेकंड ही होते हैं। तो that means कि स्टूडेंट्स हमने बिल्कुल ठीक तरह से फ्रिक्वेंसी को कैलकुलेट किया जो कि हमारे पास अब बन रही है 80 हर्ट्ज, क्योंकि हम ये जानते हैं कि फ्रिक्वेंसी जो है वो इन्वर्स होता है टाइम का और टाइम हमारे पास होता है सेकंड, तो दैट मीन्स कि हर्ट्स इक्वल हो गया वन डिवाइडेड बाय सेकंड के। तो हमने बिल्कुल ठीक से फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट किया है। तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको ये प्रॉब्लम अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे हमने फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट किया है।